नमश्कार आप देख रहें एबिपी नियूज मैं हूँ आदर्श जहा समय हो गया है सुपर सिक्स का लेकिन उससे पहले एक बड़ी ख़बर आपको दे दें केंद्री बंतुरी अनंत कुमार का निधन हो गया है रात डेल बजे बेंगलूरू में अपने निवास पर अनंत कुमार ने आखरी सास ली अनंत कुमार कैंसर से पीडित थे और लंबे समय से बीमार चल रहे थे इस वक्त की बड़ी ख़बर हम आपको दे रहे है केंद्री बं देर है हम आपको ebp news पर केंदरी मंतनी अनंत कुमार का निधन मोधि सरकार में संसदी आकारी मंतनी थे अनंत कुमार, दक्षण भारत में bjp के बड़े निता माने जाते थे अनंत कुमार और अनंत कुमार का निधन हुआ रात डिल बजे उन्होंने अपने आवास पर ही अंतिम सास ली अनंत कुमार लंबे वक्त से कैंसर से पीडित थे कैंसर का इलाज चल रहा था उनका मोदी सरकार में संसदिय कार्य मंत्री थे और टॉप और के खास करके प्रधान मंत्री के काफी करीब माने जाते थे हमें चाह के काफी करीब माने जाते थे और जिस तरह से बीजीपी हाल के वर्षों में काम करती रही है उसमें अनंद कुमार का बड़ा रूल बाना जाता रहा है विकास भधोरिया इस वक जोड़ गए है हमारे साथ विकास क्या मिल रही है पूरी जानकारी अनंद कुमार के अगर बात करें बीजेपी के संकट मोचक माने जाते रहे हैं और अगर देखें तो पिछली सरकार में भी वो मंत्री थे जब बीजेपी की सरकार थी और तमाम बड़े नेता जो रहे हैं खास करके प्रधान मंत्री हो या पार्टी है देखें उनके काफी करीबी माने जाते रहे हैं प्रणकट के वक्त पर हमेशा आगे बढ़कर पार्टी के लिए एक नया रास्ता तलाशने वाले जाते रहे हैं लालकिष्ण आडवानी के बेहत करीवी रहे और पार्टी को मजबूद करने में लगातार यवदान देते रहे करनाटक में जो कहा जाता है कि डक्षण में कमल जब उगा तो उस समय अनंद कुमार की जी एहम भुनका रही क्योंकि करनाटक से बीजेपी का चैरार केंड़ी राइनिटी में अनंद कुमार ही हुआ करते थे अनंद कुमार मद कुमार मद कुदेश के इंचार्ज रहे मद गुरेश में लगातार पिछले 15 सानों से बीजेपी की सरकार है और ये माना जाता है कि वहाँ पर संगठन को मज़ूट करने में भी अनंद कुमार ने एक मात्मूग भुनका निवाई है तो उनंद कुमार का बाती राइनिटी में के बड़ बीजेपी में नहीं बिल्की बाती राइनिटी में अगलब एहम योगडान था तो कम उम्र में उनका इस तरह से चले जाना बाती राजिती में बड़ी च्छती है तो अनन्द कुमार ही सबसे आगे नजर आते थे बंगलेरू दक्षन सीट से सांसद थे अनन्द कुमार आपको बता दे और 1996 से लगातार अनन्द कुमार सांसद रहे है और बीजेपी में उनकी एक अलग छवी थी संकट मोचक की छवी थी जब भी कभी पार्टी को जरुरत पड़ी जहां जरुरत पड़ी ना केवल साउथ हिंडिया में दक्षन भारत में बलकि कहीं पर भी पूरे देश में अनन्द कुमार वहाँ पर आगे नजर आये और यह बागे बढ़ते हैं और सुपर सिक्स में आपको बाकी खबरों से भी रूबरू करवा देता है